लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइटिन को प्रेस करें लाईब कर चैनल्स कता घरत टेंते ही हैं कर दो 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 अब हमारी प्यारी बिटिया अपने जनम दिन का केक आटेगी अरे ये क्या चमपा चमीली बच कमीज दोना मा मेरी चोटी बेहने तो है इन्होंने बुझाया मैंने बुझाया बात तो एक हुई नमा देखा देखा कुछ तमीज सिखो अपनी साथेली बेहने को अरे जाने भी दोना पहना लो मेरी प्यारी बेटी अपने ननननने हाथों से केक काटो हजारो साल जी हो बेटा तुम्हे हमारी भी उमर रख चाए हमारी रानी बिटिया के लिए ये प्यारा सा गुड़ा थैंक यू डैडी अरे जी जा जी इसे रानी बिटिया न कहिए ये तो महरानी है बेटा अपने प्यारे प्यारे मामा को केक व झाला जे डिती रह और आफ़ी मामा को केक नहीं लहीं खिला गैक केक लाएं यह लो मा याम के चलो आँੰ डो चमपाचमेली तुम भी एकखाओ नहीं हमेली एकखाने एकेक कामेली सुनो मेरी बात सुनो रामु काका यह केक बच्चों में बाढ़ दो भाइब अच्छा आओ बच्चों आओ नाशता थयार है आजाओ कुछ एक्टिंग अपनी बच्चियों को भी सिखा दो इनसे कहो कि जूठा प्यार करने या दिखाने में कोई पैसे नहीं करचोते उनको क्या कहूँ? मैं तो खुछ भी तंगा गई हूँ, एक्टिंग करते करते नहीं बेना अब यह ज्यादा दिनों की बात नहीं है यह जो अपने सर पे तुम सिंदूर का बोच लिये फिरती होना यह बस उतरने ही बाला है जी जाजी को दो दिल के दोरे बढ़ चुके हैं और तीसरा दोरा उनका आगली होगा साले साब, अपनी बेहना से क्या बाते कर रहे थे, हमें भी तो बताओ जी जाजी, एक भाई बहला अपनी बेहन की खुशियों की अलावा और सोच भी क्या सिकता है और मेरी बेहन की सारी खुशिया तो आप हैं, बस आपकी लंबी उमर की दुआई मांग रहे थे साले साब, अगर दौा मांगनी है, तो ये मांगिए, कि हमारा छोटा सा परिवार हमेशा हस्ता खेलता रहे अले, हमारी बिटिया रानी एरे होटल के सारे कागस पुश्पा पैन, इस पर जीजा जी के दस्तकत करा के सारी जाइदाद अपने और अपनी दोनों बच्चियों के नाम लिखा ला है, जो अब तक उस अनमोल के नाम है तेरी शादी को अभी सिर्फ छे मेने हुए हैं भाईया, अगर अभी से मैंने जादाद की बात की, तो उन्हें शक हो जाएगा, कि ये शादी मैंने सिर्फ पैसे की खातिए अगर एक बात याद रखना पैना, कि अगर जी-जाजी मर गेना, तो सारी उमर इस अनमोल की गुलामी करनी पड़ेगी ऐसा वक्त आने से पहले, मैं अनमोल का गल आना घोड़ दूँ मिश्वा अगर तुने ये शिला दिया है मेरी भलाई का, मैंने तो तुसे इसली शादी की थी कि अनमोल को मा का प्यार मिल जाए, तेरे बे सहारा बच्चो को पाप का प्यार लेकिं तू, तू, केचव, केचव, केचव अए जन मिलाई घटे ही नए जना तुसे का इस्ड़न अए तूर्गा ओञे ये जेतां पापका उर्ष, केचव, क्यों तो वपादए पाँ पादि पाइ! जर नही 어떻 ningún 살 दुतो वहे? बाहे बावे लेकिन दस तकत नहीं खरूँ भाए गुड़ बाइयों जीजे अरो शेर को देखके ऐसा भागा ऐसा भागा पापा? मा? मा क्या हो पापा को? मा बताओ ना? मर गए तेरे पापा अरै पापा! पापा! वाइयो मामी वाइयो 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 आज से तेरा स्कूल जाना बन लेकिन मा नहीं मा जी यह क्या मलकिम तुम अपनी अउकात में रहो जाओ जाके चमपा चमेली को स्कूल छोड़के आओ नहीं मामा जी हम भी स्कूल जाएंगे क्या तु अस्कूल जाएगी आज के बाद तुने हमारे हुकम के बगायर एक भी कदम बाहर निकाला तो तुझे जिर्जाए चला जूँगा बाहर से इस घर का सारा काम तू करेगी सब ठीक वह जल वह जाए पुष्पा अन्मोल पर इतना जुम करो कि सारी जिंदगी वह हम लोगों से ड़ी से मिराए ताके जब वह अठारा मरस्की हो जाए तो इस होटल इस होटल को हम अपने नाम रिखवा सकें आज के बाद तो यही रहेगी और समझ गई ना तू चल पुष्पा पैन है कर दाहिँ कर दो देखिया रहिये, जल्दी से साफकर हम हम अरियो अनमोल की बच्ची, आय मा जी, अरियो अनमोल, जल्दी से दूर लेकरा, लाइचा बजय मेली चमीली, अनमोल को दुख देगे, जो मुझी सुख मिलता है, वो मैं बया नहीं कर सकती ठीक कहती है तू, जब तक हमारी किसी हरकत से उसे मार नहीं पड़ती, रखता है दिन बेकार गया जी दूद, उदार रख दो साफकर, जी, सैंडल साफकर ठीक है, मैं कपड़ा लेके आदी हूँ यह दुपट्टा क्या अपना मुझ पहुचने के लिए रखा है, साफकर तिक है, तिक है तिक है तिक है, तिक है नहाँ मामा जी क्या है जी नाश्ता लाएंग अरे तो रख मारे चल जा कौक्रोच कभी जूस में कौक्रोच और कभी मरी हुई मक्री लगता है बात दिन से तुझे जलाया नहीं बूल कैसा मामा जी मेरे बता जूस में कैसे कौक्रोच आया तुझे नहीं पता तो इसमें कौक्रोच तेरे मरी में बात ले डालाया सादी सबाल लडाती है चल दफाओ जा जा, get out पेता नहीं कैसे आया जोर से खाने को इतना खाती है हाथ नहीं चलते इसके बाता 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 अरे आगे मेरी शहजादिया बाता ममी हम लग शॉपिंग पर जा रहे हैं तो पैसे चाहिए बाता था अलो बिटे लो जितने से यह ले लो जो जो थैंक यू ममी ध्यान से हाँ खरी लेना जो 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 चाहिए जी ममी माजी आज पीताजी की बर्सी है तो क्या करूँ बर्फी बातू जी अगर गयरबे मिल जाते तो उनकी तस्विर पे चड़ाने के लिए फूलों का हार लेते हैं फूलों का हार? अरे मैं तो इस पे जूतों का हार ना चड़ाओ माजी जा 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 के रुसोई में बर्तनमा जा अरे देखती कैसे मुझे अबर्दार जो ऐसे देखा मुझे अजिए जा ए जाए अन्वर आज बरे मारे की बर्सी हैं लोवेती अग अग पिताजी, बचपच से लेके अब तक, यह संदे की नर्ग बच चुकी है क्या हमें इस नर्ग से निकाले वाला, कोई नहीं आएगा कोई नहीं आएगा के अच्छ इएगा कि अच्छ देखे देखे अच्छ बच तरह कोई अच्छ आगा अच्छ देखें वाले तो आपसी एच्छ यहां तक पहुचाने का बहुत बहुत धन्यवाद पापाजी तेने पैसे होई और रहन दे पुत्रा तुने इतनी अच्छी अच्छी धने सुनाई के सुनके दिल खुश हो गया और खुशना पुत्रा धन्यवाद सच्छे गाल जल्बुदी यस प्लीज यह रहाँ अपॉर्णमेंट लेटर मैनेजर साफ से कहीं का मागए अच्छा तो तुम हो हमारे होटल के नहीं सिंगर जी और ये कुत्ता सर्य मोती है मेरा साथी मैं हूँ प्रेम नाइस मितिक विसल्फ ठीक है आओ तुम्हें होटल के दूसरे बैंट प्लेट से म आओ तो चलो वास इं से मिलो तुमारे ने सिंगर और बांड लीडर प्रेम है इंन थैनि थैंट्थिन थैड आम रोडरीक लोग नरेश यह किषर शेशी आम रभी सफर सबका जल बुट थंडिया यहापे okay okay now how's the sound system here? it's okay everything is on yeah is it on? hello testing 1 2 3 4 hi sweetie this city you made me for my life ma'am hi handsome this city you made me for my life आज सुबा से मेरी आँख भड़क रही थी लगता था किसी handsome से मुलातात होगी जब से पता चला है कि आप आ रहे हैं राते करवटे बदल बदल के गुजारी हैं हमने by the way I'm Champa और मैं Chameli हम दोनों बहने हैं अच्छा अच्छा आज से पूछना भूलिया मेरे जाने का बंदोबस क्या है यह तो मैंनेजर से पूछना पड़गा लो हमारे होते मैंनेजर को पूछने की क्या जरूत है चलो ना तुम जैसे जितने भी खुबसूरत मर्दी आते हैं उनके खाने, पीने, सोने का अंसाम हम खुद करते हैं इस मामले में हमारी रेप्लिटिशन सारे इल स्टेशन पे मशूर है रहे हैं रहे हैं लगता है आप यह पेली बार आये हैं वह भी बली को लगे ले फिकर मत कीजिए हम आपको अखेला पर महसूस नहीं होने देंगे आईए आपका कमरा इसक्यूज़े मिस नीचे आईए ता चलो मुती अब और किसी चीज की ज़रूद नहीं अगर किसी चीज की ज़रूद पड़े तो बेलमल बजाएगा सीटी बजादीज़ेगा शर्माईए गावत हम सामने ही रहते हैं राजर हो जाएगे ठीक है कोई बादी जाओ थैक्यू बुदी लगता है अपनी इजद को खत्रा है यहाँ बिलकुल अजनी अपनी कुंडली में और किस-किस से मिलना बाकी है क्यों लाला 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 सुनिये आप वो धून फिर से कुन गनाई है ना मैं उसे संगीत के कागस में लग देता हूँ एक लग वो भी ले देता है आप अजया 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 बगाओ, वो गले पढ़ता है, और जिसे बुलाओ, वो दूर भागता है सुनी अरे, आपने इतनी अच्छी धून अधूरी छोड़ दी, उसे पूरा तो कर दीजे न प्लीज अरे, इतना अच्छा गुन-गुना रही थी आप लगता है आप में संगीत की समझ है, हाँ जी, बच्छुन में प्यानों बजाया करते थे हम प्यानों और मैं अकॉर्डियन, मैं इस होटल का नेल सिंगर हूँ प्रेम नाम है मेरा, प्रेम क्या नाम है आपका जी, अनमोल इसके अलावा कोई दूसरा नाम आपका हो भी नहीं सकता था ठीकिया, आप गुल्गुले, यह, मैं नोट करता हूँ मैं, एक मिनट प्रेम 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 कि देखे न शायद वो संगीत के कागर जोड़कर आपके पास इसलिए चले गए कि आप उन पर अपनी धुन लिखते हैं आप लिख लीजिए मैं नहीं आता हूं नहीं नहीं आप यह नहीं आ सकते क्यों जीवों कि ठीक है मुटी मैं नहीं आ सकता मेरा साथी तो आ सकता है यह मुटी मेरा साथी मुटी अन्मोल कि एक एक लिए जा मुटी फूल देकर हमाई तरह से उनका शुक्रिया दा करना मुटी जानती हो मुटी जंदगी में पहले बारा में किसी नहीं है फोल भेजा है हाँ हाँ लिखती है हमने वो वो थी सुनने आएंगे न आप जी मैं इंतिजार करूँगा हाँ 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 अरे चमपा चमेली बेटा जल्दी करो बहुत देर हो रही है बस आगे ममी जल्दी बेटा जल्दी जल्दी अरे वाँ ए मारानी जी आप ये बंठन के कहा जा रही है मा जी आम्धी सहा जाना कहा है माजी मामी आठीडोब के अठाट मिसल्दीन पर नेख ये खाल यह तुने हमारे कपड़े पहन लिये ? यह पुराने कपड़े अपने भचते थे भचते ते गर की साफ-सफाई के लिए ne لबच अए.. मैं भी सोचूं कि मेरा अएॉल टुर देबचा कहा गया ज़ब दो.. पहलो.. चलो, शो को देर हो ले, चलो, में रिरानी जी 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 फिक्रमत कर अन्मोल, प्रेम की आवास तुम्हें इस टेप रिकॉर्डर में रिकॉर्ड करके देंगे बाई गुद इवनिंग लेडिस एंड जिटलमन आज हम आपके सामने अपने नए सिंगर प्रेम कुमार को पेश करते हैं प्रेम कुमार, गिविम अब बिग हैंड लेडिस एंड जेंजमेंट थैंक्यू, थैंक्यू, दोस्तों, जो गीत में आप लोगों को सुनाने जा रहा हूँ उसके बोल तो मेरे है, लेकि धुन किसी और की है, जिसका मेरी नजरों को इंतिजार है हम नहीं आ सकते प्रेम, नहीं आ सकते को अशए कि सकते किसी और का Focus कि सकते है, थैंक्यू, प्रुए, शोस, प्रेमा Golf को जिए अलब चेहा है क्मो मेरे अींक्यू, आ सकते को भू..? परवाम ते रही है ये शाम ढ़लते ढ़लते बनती है जिन्दकी में हर बात बनते बनते परवाम ते रही है ये शाम ढ़लते ढ़लते बनती है जिन्दकी में हर बात बनते बनते कर दो कर दो कर दो हम सफर के मिना तो मजा आए ना हम सफर के मिना तो मजा आए ना जिंदगी में केला रहा जाए ना कोई हमें मिलेगा ऐसे ही चलते चलते बंती है जिंदकी में हर बात बंते बंते परवात बंते बंते लेए कर दो कर दो कर दो साज दिल छेड़ते मुस्कुरा कर कोई साज दिल छेड़ते मुस्कुरा कर कोई देख ले हमको नजरे उठा कर सोई हम खात हो न चाएं यूँ आह भर्त भर्ते बंती है सिंदकी में हर बात बंते बंते बंती है सिंदकी में हर बात बंते बंते देख देख अजर नचार कर कोई कर देख खिया है कर देख देख हमारे मना करने के बावजूत तेरी होटल में आने की हिम्मद कैसे हुई जी मुमा जी प्रेम के गाने के पेपर उड़के हमारे कम्रे में आगे थे वही पोशाने के थे अच्छा आज गाने के पेपर उड़कर आगे थे इनके कम्रे में अर कल प्रेम का प्रेम पत्र भी आ जायगा और अगर प्रेम पत्र के लिए काझस कम पड़ाय है तो खुद प्रेम साहप चलय आएंगे इसकी कमरे में क्योझ क्या अपने ही होटल में जाने का हक नहीं हमें हक कि सादी है की बात करती है आ यह पा संसल्रागे कि ए कि कि हम अधा का मातर है कि नियुक उन्हें कि सब्सक्राइब चो पे अ ए हम यह मैंने हो ते नियुका जाया सोच हुआ क्याती से चुम चुमर और रोग्ण है प्रेम प्रेम क्या इतनी उठा दिया अपने अरे देखो तो सही इसमे क्या है क्या है अरे वहाँ कल रात अगर अनमोल ने हमें नहीं बचाया होता तो हम तो अपने पहली प्रोग्राम में फ्लॉप हो जाते कल रात होटल में आने के वज़ा से बिचारी के पाउं चला दिये गए पाउं चला जब तक बड़े मालिक जिन्दा थे रानियों की तरह रखा था उसे उनके जाते ही रानी से नौकरानी बना दिया उसकी सोतेली मा और मामा ने बच्पन से आज तक बड़े जुन सही है विचारी ने हां घड़ी तो बंध है फिरे टिक टिक यह आवाज घड़ी की नहीं तुम्हारे दिल की धड़कन की है यकिन नहीं आता तू पूछो अपने दिल से कैसी हो आप यह क्यों है कोई देख लेगा देख लिया तो क्या उन्हें दरवाजे से अंदर आने को मना किया खड़की से तोड़ी आहिसा बोल बाबा कोई सुन लेगा अरे तू सुन ले तूम खावा करतनी घबराती हो मामली थीक हो जाएगा आप बैठे क्या थीक हो जाएगा तू बैठे कही तू मैड़से भी होगा तू प्रॉब्लम हो जाएगी चलो पांदो नहीं नहीं अरे पांदिखाओ पांदिखाओ मलम लगानी एं दे दे क्या कर दिया एंचल्दा दोने क्या बहुत दर्द हो रहा है नहीं हम दर्दी की आतत नहीं नामे इसलिए हासो भराए तुम मिन लोगों के इतने सितम क्यों सेती हो और हम कर भी क्या सकते हैं बहुत अकले हैं इस दुन्या में कोई नहीं हमारा सब जानता हूँ मैं मगर आज के बाद ऐसा कभी मैं सोचना मैं जो हूँ हमें हमारे हाल पे छोड़ तो प्रेम अगर तुमारे हम दर्दे क्या दत हो गए हमें तो फिर तुमारे बिना ये दर्द अकेले नहीं साज़ाएगा तुमारे नासों के कसम अनमौल अगर इने मुश्कराट में ना बदला तो मेरा ना भी प्रेम नहीं अरे कोई बचाओ अरे सीडी में अटक या हूँ कोई बचाओ भई क्या मुसीबत है ये कोई है सीडी मेरे में फच गई ये मैं सीडी में फच गया हूँ कोई बचाओ ना भई को बचाओ अरे क्या हुआ अरे क्या हुआ अ้ाया... आप गिर गई आप जो सबस्षरी आımızı इनमपर गो अ्रवाट नॉंसेंस अरे चमेली, किया हुने और बिदा हुझासि आप भेन गिर गह Tuesday पर दो अक्रेम, अर्वाट ऑप अनी? थाप ऐबलो टाम के लिक मत रवी पर यहां पर अच्छरा साफ ने खना साफ आपका मुल तो काला हो गया जीची ले अरे अब ठीक कर देते इसमें डिए अब यह देशिक है यह आप यह दो आप किया करा परें तरी मुट्छाफ और लेंगे तरह देखा आप करें रिखाँ रुमालियानीन, मूध होने चला का... बाहराए आजो अच्छे, अपलोग मदद किर लोट चमबा जी मैं आपनोे जोटा करता हुना अच्छा की अप्रेम, बरसों बाद अन्मोल बेटी के चेहरे पर मुस्कराइट देखने को मिली गए शापाज पिटे शापाज जो आच्छा के चाल जोड़ेगे रही बड़ा है लेकिन अच्छा है बाद में से अल्टर कर लूगा किते पैसे शेस के पाद जी सेस्ता है श्रिप शेसर रुपय में शेसो यह लोग, अनमुल परदेशी देखे इसके दाम दुगने होगे क्या कल तक तक तो यह जा के तीन समय चिला चिला कर बेच भी थी तीन समय देना तो ठीक है वह न हम आगे जाते हैं चलो प्रेम, कल कबत कल है सिर्फ साड़े तीन समय देदें साड़े तीन सो यह लोग, अची चीज है क्या तो इसकी बीवी लगती है जो इसका पैसा बचा रही है आपने हमारे पैसे बचाये, थैंक यू अची चीज है हमारे होते हो यहाँ आपको कोई लूट सकता है क्या जर देखो अजी आपको क्या मालूम हम तो कब के लुट चुके हैं पैसे में एक जाकेट लेना था ना अब एक जाकेट दो आदमी पेनके गुम हो जाओ खोलना इसको पिछे से सिप तूद गई है लगता इन दोनों की नहीं नहीं शादी हुई है लगते एक दूसरे से बहुत त्यार करते हैं अरे चिपजने का इतना ही शौक है तो कमरें से बाहर ही क्यों निकले एक काम के लुट तुम नीचे जाओ तुम नीचे से निकलो आजाओ मैं अमोल, अउपर, उपर, उपर. मैं नहीं की से शाथाँ ने, ख्रमी उपर. ईपर आजा. मैं क्या करें इस और तो तो हम दोनों को? प्रमीम, देखो सब्सक्रण ख्रेता हो गया है यहां तुमेश जियाकेट से निकलो यहां से लेड़ेचलो आइडिया, आओ तुम्हारा मरखाब हूँ, तुम्हारा अर्मान हूँ, तुम्हारी धड़कन हूँ, मैं ये तुम्हें न जाना कर ले भरोसा कैसे, किस बात पे हम, होने दो रफ्ता रफ्ता हो, ये दूरिया आप कर फैसला दिल कर ले, समझो सही है, जो ना लगे बेगाना, अपना वही है एक नजर को नजर से तुम, ये क्या समझा गए, अभी तो मैंने ठीक से, तुम्हें न पहचाना तुम्हारा मैं खाब हूँ, तुम्हारा अर्मान हूँ, तुम्हारी थड़कन हूँ मैं, कि तुम्हें न जाना लगता है ऐसे, बहती समय की धार्म ठंगनी हो जैसे मिले रोज ऐसी सजा दुआ हम करेंगे तुमसे इसी बाने कले हम मिलेंगे एक बहु का मुझे हारी तुम गले में वहना गए अभी तुमेने ठीक से तुम्हारा मैं खाब हूँ तुम्हारा अर्मान हूँ तुम्हारा भरकंद मैं यह तुम्हारा नचाना अर्मान है तुम्हारा अर्मान है यह क्या आई रभासार में उस जैकित वाली ने हम दोनों के इसमें पसा दिया आप हमारी मदद कीजिए इस जिप पीछे वो जिप तूटी विया अब पीछे अच्छा शुक्रिया भगवान तुम दोनों को ऐसे बंधने बांदे रखे जिसे कोई ने छोड़ा सके ऐसा ही होगा रामू काका ऐसा ही होगा लगता है पिता जी हमें इस नर्ग से निकलने वाला आ गया है आ गया वो जानते हैं उन्होंने तो अपने दिल की बात क्या डाली हमसे मगर हम उनसे कैसे कहें कि हमें उनसे प्यार अपने दिल की बात किससे कहें डर लगता है कहीं खुशे हमसे आगर कोई छीन न ले या वन लेक काउंटर सारी सारी काउंटर खत्म हो चुके हैं जफर साब ने इन लोगों के साथ-साथ कैसे कभी सारा माल जीत लिया है वा जफर साब वा डिल्ली से बड़ा नसीब लेके आएं आप हर बासी आपकी हमारे कसीनों को तो आप ने कहीं कह नहीं छोड़ा जफर साब हमें भी एक मौका दीजिए कि हम अपने कसीनों को बचा सकें डबल और कुट्स मंजूर है यह रहे पांच लाके काउंटर तुम जीते तो यह सब तुम हरे और अगर तुम हरे तो तुम्हें दस लाक देने पड़ेंगे तो ठीक है नमबर बूलिये नमबर नो और मेरा ठारा हलो वह ओ यह बाजी तो आप हार गे जफर साब बड़ लुक बड़ लुक नेक्स टाइम घंड़ जब हमारी एक नजर हसीनों पर होती है तो दूसरी नजर तुझ जैसे कमीनों पर होती है मैगनेक्ट जफर के साथ धोखा जेटें जफर के साथ धोखा करने का अंजाम जनते हो मुझे माप कर दीजे चल दस लाक रुपए निकाल इतनी बड़ी रकम अभी मेरे बास नहीं है थोड़ी दिनों की मॉला दे दीजे मैं आपकी एक एक पाही चुका दूगा प्रामिस यूँ ठीक है मैं तुम्हें दस लाक रुपएयों के लिए दस दिन की मॉला देता हूँ और अगर ग्यार्वा दिन हुआ तो ये जो दो तुमारी भांजिया है ये दोनों उठा ली जाएंगी प्रादनाच अरे उठाओ कम बखतो ठाओ मुझे मारा सत्यानाजो मामजी आप क्या होगा मामजी हमें बचा लीजे मोती मोती देखो मोती तुमने उस दिन प्रेम का भीजाव भूला में लाके दिया था ना तो आज उनकी छोटी से तस्वीरा में लाके दो ना जो बात जो बात हम उनसे कहने से शर्माते हैं उनकी तस्वीर से कह देंगे करता है जनकी में लाके वाई बापा, रे बापा, होती ही तुमने तुमसे चोटी सी दस्वीर मांगी थी, तुम्हें थी बड़ी दस्वीर ले आए जानते हो, हम उनसे क्या कहने वाले थे दिल के लगी कही जाने ना सजनर, सजनर, सजना दीवानी में दीवाना तो दीवाना है सह सुहाना दीवानी में दीवाना तू दीवाना बसां सुहाना दील के लगी कही जाने ना सजनर, सजनर, सजना दीवानी में दीवाना तू दीवाना वासा सुहाना दीवानी में दीवाना तू दीवाना वासा सुहाना प्यार तुझे करती हूँ कितना ये कैसे समझाओ पास मेरे तु आजा तेरे कालों में बतलाओ प्यार तुझे करती हूँ कितना ये कैसे समझाओ पास मेरे तु आजा तेरे कालों में बतलाओ और कोई सुन पाए ना सजनर सजनर सजना प्यार तु प्यार तु आजा तु आजा तु आजा थ। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो बीवानी में दीवाना तू दीवाना वासं सुहाना दीवानी में दीवाना तू दीवाना वासं सुहाना हुआ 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 है चलो लाला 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 दिल की लगी का है जाने ना लेकिन हम तो सब जानते हैं मुझे इस पर नहीं बिचारे प्रेम पे तरसारा है अगर मामा जी को पता चल गया तो इसकी नौकरी तो जाएगी जाएगी बिचारा मुफ्त में अपने हाथ पेर और तुड़वा बैठेगा हाथ पेर तो क्या मामा जी से जान से मार देंगे बगवान के लिए मामा जी से प्रेम की शिकारते करना हमें जो चाहिए सजादे दो तु क्या समझती है जो हमारा ना हो सका उसे हम तेरा होने देंगे हाँ हर्गिस नहीं हम अभी मामा जी को जाकर तेरी प्रेम कहानी सुनाते है नहीं ऐसा मत करिये हम हाथ जोडते है अगर तु चाहती है कि हम मामा जी से कुछ ना कहें तो तु वही करेगी जो हम कहेंगे समझी हाँ हम वही करेंगे तो खाकासम तु आइंदा प्रेम से कभी नहीं मिलेगी और बात भी नहीं करेगी नहीं, इतनी बड़ी कासमा देजे, अब तो हम ब्रेम की विना जीवी नहीं सकते तो ठीक है, हम मामा जी को सब को जा के बता ही देते हैं नहीं, रोख जाओ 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 भगवान के लिए इतने बड़ा जुल मत करो देखो, देखो, आम तुमारे आगे जोली पहलाते हैं एक प्रेम का प्यारी हमारी जिंदगी में खुश्य है लेकी आया है अपनी बड़ी बेहन समझ कर है हमें वो खुश्य है, भीक मी देदो भीक में दो मामा जी आप तुझे प्रेम की लाश ही देंगे अपने मरे माबाप की फोटो के साथ साथ प्रेम की तस्वीर ज़रू लगा लेना और उस पे चड़ाने के लिए हार के पैसे हमसे ले लेना बगवान के लिए ऐसी बात मत को अगर तुम चाहती हो कि ऐसा कुछ ना हो, तो खा कसम कि आज के बाद तु प्रेम से कभी नहीं मिलेगी सोचती क्या है, प्रेम की जिंदगी और मौत के दर्मियान सिर्फ तेरे हां या ना कहने की देर है हम कसम कहते हैं, अज के बाद हम प्रेम से कभी नहीं मिलेंगे, कभी नहीं मिलेंगे, कभी नहीं मिलेंगे यहिश्कारों क्यों लगाया हमें, क्यों लगाया क्यों लगाया क्यों क्या हो गया अनमोल, यह क्या हो गया तुम्हें, मुझे नराज हो कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ तो जरूर है जो तुम मुझे रूठी हो जरूर नहीं कि आपके हर बात का जावब दिया जाए अनमोल, यह कल तक तु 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 ठीक थी, यह अचानक तुम्हें क्या हो गया कल तक जो हुआ वो हमारी भूल थी तु वह मनेखिलघी है लेकिन आएंदा हमसे मिलने के कोशिश नहीं कहना नहीं कियो जन्मोल, मेरा कशूर क्या अनमोल मेन میں रुस से प्यार किया, मजाथ नहीं मिकार है यह सब आते विकल तो इससे अपने दिल अनमौल ये मेरा दिल है दिल, कोई किराय का मका नहीं कि जब चहान नोटिस दे और खाली करवाया, तुम्हें मेरी बात का जवाब देना ही पड़ेगा हम तुम्हारे आगे हाथ चोड़ते हैं प्रेम, ऐसे हम बहुत सताय हुए हैं, हमें और प्रेशन मत करो इसका मतलब, इसका मतलब कल तक जो प्यार तुने मेरे साथ किया वो जूट था, नाटर था तुम्हें जो समझना समझ लो, लेकिन हमें जाने दो अनमौल छोड़ो मेरा हाथ प्रेम ये क्या हो ज़िए तुम्हें चेड़ खानी नहीं चलेगी ये बजमाची या नहीं चलेगी, समझा है आप लोगो खलत है, मैं इसने जानता हूँ अवे चल चल अनमौल कोई इश्क का रोग लगाए ना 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 जारो अग लगाए राजू आखों की थाड़ी फिल गल्पी जी का बनी जंजान आखों की थाड़ी फिल गल्पी जी का बनी जंजान आखों की थाड़ी के वल्पी जी का बनी जंजान ना जीने में ना मरने में हो जाए यहाल कोई इश्क का रोग लगाए ना कोई इश्क का रोग लगाए ना लग जाए तो लग जाए तो फिर पच्छ ताए ना कोई इश्क का रोग लगाए ना कोई इश्क का रोग लगाए ना कोई इश्क का रोग लगाए ना दिल का लोना दिल का देना बात नहीं मामूली बात नहीं मामूली दिल का लेना दिल का देना बात नहीं मामूली सक्चा आशित हो जो हस हस चड़ना जाने सूली कोई इश्क का रोग लगाए ना कोई इश्क का रोग लगाए ना लग जाए ना लग जाए ना फिर बच्छ काए ना कोई इश्क का रोग लगाए ना कोई इश्क का रोग लगाए ना प्रेम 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 मुझे मिलना होगा अन्मौल और मुझे बताना होगा कि तुम मुझे क्यों मिलना चाहती जड मत कोई आए प्रेम वनना वनना हम चौर मचा देंगे मचा तो शौर लेकिन आज मुझे मेरी पाद का जवाब देकरी रहोगी तुम अन्मुल, दर्वादा खोलो मामजी प्रेम, बगवान के लिए नीची मत उतरना अगर मामजी तुम यह देख लिया तो उत में चाहां से बातेगे अन्मुल, दर्वादा खोलती हो कि नहीं कहा है, कहा है प्रेम प्रेम मैंने इसी कबें से उसकी आवाद सुनी है कहा है कहा गया वो क्या लगता है मामजी आपको धोका हुआ है शट अप मुझे कोई धोका नहीं हुआ समझे तुम मुझे धोका देने की कोशिश कर रही हो जो दोस्तों यहा प्रेम जो गीत मैं आप लोगों को सुनाने जा रहा हूं उसके बोल तो मेरे है लेकिन धुन किसी और की है जिसका मेरी नजरों को इंतजार है जी वह मैं स्टेप से प्रेम की आवाज सुन रहते अच्छा यार नहीं तो यार की आवाज सही मैं तुझे अभी बताता हूं देख भारानी मैं तुझे आखरी वार्निंग देता हूं अगर आज के बाद तुने प्रेम से मिलने क्या उसकी आवाज सुनने की कोशिश की तो मैं तुझे सिंदा चला अगर प्रेम का मुझे पता ने अरे चंपा चमेली मुझे तुम दोनों के बारे में सब कुछ बता चुकी है हराम साथी उस लफंगे से इश्ग करके खांदार का नाम बतनाम करने चलिए देखता हूं आज के बाद तुस घर से बहार कदम कैसे रखती है हाया धन्राज नीचे गुदाम में आपका इंतजार कर रहा है धन्राज जल्दी चलो बहुत गुस्से में अ मतुमा करता है यह क्या किया अपनी जान पर खिल के आने की जुरती अगर कपड़ों में आँफ्रम करने तो मर जाता वैसे वह मैं ने सतिया जीने से मर जाना ते था तो मुम्हें कर गयाकर छाएध तो जाना किया डू़ कसूर तुम्हारा नहीं, उन कस्मों का है, जो बेडिया बनकर हमारे पैरों में पड़ी है मुझसे ना मिलने की तुम्हें कस्में दी गई थी लोगों की देवी कस्मों की लाश तो रख ली तुमने, अपनी महबत का गला घोंड कर पर कभी यह नहीं सोचा कि कल से लेकर आज तक तुम्हारी जुदाई की एक एक पल में कितनी बार मर मर के जिया हूँ तो हम भी कहां जिंदा थे प्रेम, अपनी आत्मा पे एक पोच ली जी रहे थे हम मजबूर थे, अगर ऐसा ना करते तो उन्होंने हमें धम की दीती, कि वो तुम्हें जाल से मादा लेगे मुझे बचाने की खातिर तुमने अपने आप को इती बड़ी सजा दी अनमोल हमने प्यार किया है, कोई गुना नहीं किया कि इस तरह हम घुट-घुट कची है मैं कली तुम्हारे घरवालों से हमारी शादी की बात करूँगा शादी? लेकिन वो नहीं मानेगे वो माने ना माने, अब हमारी शादी को कोई नहीं रोक सकता सिर्फ हमारी जिंदगी में खुशिय खुशिय होंगी अच प्रेम हाँ और मुझे तुम्हारी कोई बात ने सुनने तस्तन का वक खातम हो गया तो फिर दर्लाज भै तुम्ही कोई रास्ता निकालो न तो अपना होटल बेच डालो लेकिन यह कैसे हो जकता है देखो न, होटल तो मेरी भांजी अन्मोल के नाम लिखा है कितनी देर करती तुने कहां मर गए थी देखती नहीं मेमान कबसे यहां बैठे है चला किदर अब जा क्या नाम है तुम्हारा जी अनौल जाओ कौन ही है भांजी है मेरी सौतेनी नाचनगाना चांती है सारा दिन यही तो करती रहती है कंबख्त खना साब समय लो कि आपके पैसे का इंतजाम हो गया इंतजाम वो गया लेकिन वो कैसे जफर साब की एकी कमजोरी है कौवारी लड़कियां और वैसे भी हीरा मंडी में उनसे बड़ी बोली कोई नहीं लगा था इसको हीरा मंडी पहुचा दो इसकी असली पैचान तो वहां के जोहरी करेंगे पहले इसकी नत्थ उत्रेगी और उसके बाद नोटों की बरसान अरे दस लाक तो यूँ निकलाएंगे दस लाक? और अगर कमसिन कौवारी निकशी तो दस के पंद्रां भी ला सकती है उसमें से दस आप जफर साब के दे दीजिगा और बाकी के पांच फिफ्टी-फिफ्टी फिफ्टी-फिफ्टी? लेकिन मैं उसे महा लाओंगा कैसे? तरकीम मैंने तुम्हें बता दी है रासा तुम निकालेना खीकी तो कहता है धनराज अरे जहां रोज हजारों लड़किया बिगती है वहां एक अन्मोल भी बिग गई तो कौन सी कयामत आजाएगी? वैसे भी अन्मोल की नजर उस प्रेम पे है और प्रेम की नजर इस फोटल पर नहीं! मैं उस प्रेम के बच्चे को कल ही नौकरी से निकाल दूँगा कुट मौनिंग खना सब आपने मुझे बुलाया वैसे भी आप से मिलने आ रहा था मुझे आप से कुछ कहने यह इससे पहले के तुम कुछ कहो तुम्हें नौकरी से निकाला जाता है अपना हिसाब करो और ठफ़़ हो जाओ मुझे आपकी नौकरी की परवा नहीं है मैं आपको और बात करने आया हूँ मुझे तुम्हारी कोई पक्वासी सुनी आपको सुननी ही पड़ेगी मैं अन्मोल से शादी करना चाता हूँ खबरदार मेरी अन्मोल का नाम अपनी जबान से लिया थो देड़ हरजार रुपया कमाते हैं और मेरी भॉली भाली पांजी को फजाकर उसकी लाखों की जादाद हराब करना चाते हो उसकी जादाद पर नजर मेरी नहीं नजर आपकी है खना साब आपकी मैं तो ये समझ कर आया था कि अब अन्मोल के बुजग है हमारी शादी आपके आशिरवाद से हो तो फिर ये शादी आपके आशिरवाद के बिना होगी आनमोल अनमोल इन पथर दिल लोगों से बात करने का कोई फादा नहीं हम अभी इसी बख्षादी करेंगे निचा अनमोल खबरतार घर से एक बिए कदम बाहर निकाला तो जांती होना वरना अरे इनकी धंकियों की परवा मत कर अनमोल चलिया अनमोल गाट्स चल अनमोल कार मत बाब इस बार्ट Mart करक्ड़र केंग करा से लुके डर्ट परव्त मठे हो उल्डर में। अनमोग मैं वाट्सा रफस्त यहुक कर लुक हाण भी करक्ड़ कर रु़ अरो सौर नधिए सर्छ घर कर दो कर रहा इंप संस्थ यार अर्यप आले कर दो pengat लो कर जड़ करू़ कर जड़ थन कर जड़क परणार कर दो, खश़ कर तॉद différent जड़ कर जड़ुव का जड़ुवां फॉटक पर शिमान जड़ी डाल। इसे नौकरी से निकाल दिया है हमने अगर आपने प्रेम को नौकरी से निकाल दिया है तो हमें भी एकने आपकी नौकरी अरे जाना है तो जाओ बत्सका आपर को अइख़ लिए मैं भी देखता हूं खना सवाब आपके ये पहरेदार लोहे के सलाखें आपके घर की चार दिवारी मेरी महापत को कब तक रोके रखती है आएगी वो आएगी तोड़ी चली आएगी सुनकर मेरी आवाज आएगी आएगी वो आएगी ताड़ी चली आएगी सुनकर मेरी आवाज आएगी तोड़ के दिवारे खली चाबारे तेखेंग सारे पाहों में आएगी आएगी वो आएगी तोड़ी चली आएगी सुनकर मेरी आवाज आएगी तुझे रोक पाए गला किसम दम है चली आप चली आप मेरी कसम है तुझे रोक पाए गला किसम दम है चली आ चली आ मेरी कसम है मैं जानता हो तहचानता हो तुझे मौत भी अब रोक न पाएगी आएगी वो आएगी तोड़ी चली आएगी सुनकर मेरी आवाज आएगी मेरी आएगी तोड़ी आएगी आज तुझे मैं ले जाऊंगा जान या अपनी दे जाऊंगा आज तुझे मैं ले जाऊंगा जान या अपनी दे जाऊंगा खिसमत पूठे या जगरूठे या जान जाएगी या जान आएगी आएगी वो आएगी तोड़ी चली आएगी सुनकर मेरी आवाज आएगी अंसिका जान जाएगी या जाएगी वो आएगी मेराएगी तुमने पुकारा में चली आई आउंगी में आउंगी दोडी चली आउंगी सुन कर तेरी आवास आउंगी आउंगी में आउंगी दोडी चली आउंगी सुन कर तेरी आवास आउंगी लोगे जहर भी जी जाते है चार में मर के जी जाते है लोगे जहर भी पी जाते है चार में मर के जी जाते है चार पहादा मैं भी निभाँगी इतना बड़ा तो फित के दिखाँगी आउंगे मैं आउंगी लोगे जाते है लोगे जाते है लोगे जाते है लाल, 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 ला परीपुर यह यह जो. एक्ष़न संवे के पाढ़ की प्थिट pa drink कअर है कवर है कशर है कवर जो ऑड़ प्जोर है ठेस भेफुर है यह कि अपर दो अपर दो कि अपर कि अपर कि अपर कि अपर कि पुश्पा यह रही तुम्हारी लाटली नालाइक यही रह गया था सडकों पर नाच गा के हांदान के नाम को चार चार लगा रही है पत्तमीज तेरी इनी सरकतों ने हमें कहीं मुदिखाने के लाइक नहीं छोड़ा पत्तमीज पत्तमीज पचपंसे लेके आज तक तो इसे आख से जराते हैं मैं मामा हां यह ले यह ले और जला दे इन आकों को जिसने प्रेम को इस दिल तक पहुझाया है जला दे इन पहरों को जिसने प्रेम तक जाने में हमारी मदद की अरे जला दे इस शरीर को जिसने प्रेम को अपने बाहों में समथने की प्रहिमत की चलो लेकिन एक बात यात रखना तुम सब लोग मैं प्रहिम से मुहबत करती थी करती हूँ और करती रहूंगी समझी प्रहिम के प्यार का भूद जो तेरे सर पे सबार है आज मैं उसे हमेशा के लिए खतम कर दूँगा पुष्पा खासलेट लाओ बेव अरे जोटी कहो है खासलेट क्या मांगता है खन्ना तेले तुम्हें पेट्रोल लाएँ पेट्रोल यह ले बेव आगे ना बड़ो बेते आग लग जाएगी तरता है खन्ना जिन्दीगी बर इस मजबूर लड़की के पैर जलाता रहा आज खुद जलने से टरता है जब यह आग इन कपड़ों में लगेगी तो तू चीखेगा जिलाएगा और यह मल्हूस चेहरा जल कर इता बयाना को जाएगा के बच गया तो जिन्दागी से मौन की भीक मागया भीक भीक मागयगा यहा मुझह बूलो के बूलो के मुझह भूलो के मैं किसी कभी ऐसा नहीं रुगा मुझे माफ कर दे मुझे माफ कर दे जया मामा तुझे माफ किया शुक्रिया बेटी थैंक्यू मेरी मुछ अब देखते हमें शादी करने से कौन रोकता है आउन बोल रुक जाँ प्रेम इस नाबानक लड़की को भगाने के जुर्म में तुम्हे साथ साल की सजा हो सकती है हाँ हाँ अनमोल अभी सत्रा साल की याट थ्रा बरस की नहीं हुई तुम्हारा एक भी कदम इस घर से बाहर इसके साथ दिखला तो दूसरा कदम तुम्हें जेल पहुँचा देगा आपने हमारा रिष्टा हमसे पूछे बगार कर दिया और वो जो लाखों रुपए तुम पे खर्च की आज तक वो क्या तुमसे पूछ के किये थे बहला बहला अनमोल का मोल लगा रहे हो तुम अरे लानत है तुम पर अरे तुझे जो समझना है समझ लो ठीक है आप लोगों की जुल्म की खायद से अनमोल को रियाद कराने के लिए 15 तो क्या मैं 16 रुपए देने को तयार हूँ तु दो कौडी का गवया पंदरा जनम भी ले तो भी 15 रुप नहीं कमा सकता इसकी चिंता आप मत कीजिए लेकिन इसके लिए मुझे कुछ दिनों की महलत चाहिए कुछ दिनों की महलत चाहिए अरे तो कहता हूँ कि जाने दो इसे अरे क्या फरक बढ़ता है एक बार गया तो वापस नहीं आएगा समझी मैं तुम्हें सिर्फ तीन दिन की महलत देता हूँ अगर पैसो का इंतजाम ना हो सका तो चौति दिन आने की जरूरत नहीं है क्यूंकि अनमोल उसी की हो जाएगी जिसने 15 लाग देने का वादा किया है ठीक है लेकिन प्रेम तुम इतनी बड़ी रखम लाओगे कहां से फिकर मत करो अनमोल अपने प्रेम पर भरसा रखो मैं आउंगा जरूर आउंगा मोती अनमोल का ख्याल रखना मोती अनमोल आउंगा झाल आउंगा झाल मोती अनमोल कि अनमोल झाल झाल जी वो अभी आ रहे हैं थैंक यू गुद्मार्ण सर में तूर्ण काव्ण केया है विस्ति के तूर्ण के तूर्ण भी तूर्ण के तूर्ण मिस्टर प्रेम आप से मिलना चाहते हैं उनसे कहे थो के इंपिदार करें जी वो इस एको आपको हमने इंतिजार करने के लिए कहा था ना क्या एक बेटे को इतना भी अधिकार नहीं कि वो बिना इंतिजार किये अपने पाप से मिल सके अधिकार किस अधिकार की बात कर रहे हैं आप उस अधिकार की जो आप मेरे मुपे मारके चले गए ते उस दिन याद है आप हो प्रेम तुम्हें कोई अन्दादा है कि अपनी जिद में तुम क्या छोड़ की जा रहे हो मैं जानता हूं मैं क्या छोड़ रहा हूं डैडी आपका ये बंगला ये शान और शौकत ये आईश और आम करोरों का बिजनिस मुझे इसमें कोई दिल्कश्पी नहीं है मैं अपने पेरों बे खाड़ा रहा चाता हूं डैडी इस बाजे के जरीए क्योंकि संगीती मेरी जिंदगी है और मोती मेरा साथी मुझे मालूम था कि ये बाजा और ये कुट्टा जिने तुम सड़क से उठा कर ले आए थे एक दिन तुम्हें सड़क को ले जाएंगे इस मुल्क में जहां हजारों बेरोजगार और भूके हैं मैं समझ लूँगा कि एक और बढ़ गया मगर याद रखना कि एक दिन जब तुम दरदर की ठोकरे खाओगे न तो तुम्हें वापस मेरे ही पास कुट्टे की तरह दुम हिला कराना पड़ेगा याद आया याद आया जी तो फिर किसलिए आया हूँ डैडी डैडी नहीं सरा सरा को बाप बेटे के रिष्टे को तो आपने उसी दिन खत्म कर दिया थे जिस दिन आप घर छोड़के चले गए थे जानता हूँ सर लेकिन इस वक्त में आठीकार के लिए नहीं रहम की भीग मांगने आयो आपसे आप लोग बैठे रहिए अभी मीटिंग खत नहीं हुई है तो बोलो क्या चाहते हो सर मुझे सोला लाक रूपियों की सग जरूरत है सोला लाक चीवे मैं सोला लाक में तुमने बाजा गिरवी रख दिया ? यह वो कुता क्या नाम था उसका ? मोटी ? इतने तु Knights तुनी थे वो सर मुझे 16,000,000 रुपे चाहिए अनमोल को छुड़ाने के लिए प्लीज अनमोल कौन अनमोल अनमोल नाम की एक लड़की है जिसे मैं प्यार करता हूँ और उससे शादी करना चाहता हूँ लेकिन उसके घरवाले 16,000,000 रुपे मांगते हैं इस रच्टे के लिए आप मुझे इतनी सी रखम देदीजिए मैं आपका एक एक पैसा चुकार दूगा सर एक एक पैसा हाँ कैसे बाजा बजा के नहीं अपने आपको गेर भी रखके आप नहीं चाहते हैं कि मैं संगीतकार बनूँ नहीं बनूँगा आपकी नक्षकनम पर चलकर मैं हर वो काम करने को तयार हूं जो आप जाते लेकिन मुझे पैसे देदीजिए मैं आपके पाओं परता हूं सर इन पैसों को दान समझ कर मुझे भेग में देरीजिए मेरे पास सिर्फ तीन दिन बज़ें पहुचने के लिए मैं कुछ भी करने को तयारू, कुछ भी एकसर, कुछ भी देखा आपने, जेंटलमेन, कितनी तागत है पैसुम 16 लाक रुपाओं की लालच ने हमारे इस खोए हुए बेटे को हमारे पास पहुचा ही दिया अब यह हमारी हर शर्त मानने को तयार है जो चीक, चीक, काल तुम है पैसे मिल जाएंगे Thank you sir, thank you very much ुप मिल जाएंगे प्सक्षिवाओं जाएंगे तक बाहँए जाएंगे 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 नानी घाती है ना जैन का थैवा है तुझिन जैना तुझिन चौना सुन सुन मेरे साथिया सुन सुन मेरे साथिया तब आएंगेर जिया नानी दाती है नाचे नाता है उचली जयां तब आएंगेर जिन संसर निरसाचिया तब आएंगेर जिया वादा था आने का लगता है सोतने रोखा है तु ही बता साथिया शरौफत नहीं में तो धोखा है वादा था आने का लगता है सोतने रोखा है तु ही बता साथिया शरौफत नहीं ये तो धोखा है परियाद आदी है मुझे पास आदी है मुझे लिजयां पर जिन संसर निरसाचिया तब आएंगेर जिया विसन संसर निरसाचिया तब आएंगेर जिया तब आएंगेर जिरसाचिया क्या करूं रातों को खाबों में वो तड़ पाती हैं क्या करूं रातों को खाबों में वो तड़ पाती हैं क्या करूं रातों को खाबों में वो तड़ पाती हैं इस साल के बजट में तो सिर्फ साथ सतर करोड रुपहों के फाइदा हुआ है अगर हम दोनों के हाउस मिर जाएं तो हजार डेर हजार करोड कर रहा है आपने मुस्से का था यह दिना अधूर अंकल से तो मिलो नस्ते नमस्ते बिटा आज तो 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 बड़े हैंडसम लग रहे हैं और भाई वारी बेटी से मिलें नहीं जी इदा बेटी इदा बेटी प्र हुख्यणक रहा है प्रेम, अधुग मष्या है। हुख्यणक रही है। मुझे जाडी से कुछ देखा एस जे साब का लड़का और माथर के लड़की आपस में कितना घुल मिल गए एस जे साब जरूर कोई बिजनेस के डील कर रहे होगे अरे वो बिना फैदे के कोई काम नहीं करता इस पार्टी का भी रूर कोई मतलब है दोस्तो आज मैं धरम चंदर माथर साहब के साथ 30 साल की दोस्ती को खत्म कर रहा हूँ दोस्ती हमने खूब निभाई मगर हम अब यह चाहते हैं कि इस दोस्ती को एक रिष्टे में बदल दिया जाए तो मेरे बेटे प्रेम और माथर साहब की बेटी गीता की मंगी का मैं आज एहलान कर रहा हूँ इसक्यूज मी प्लीजिज प्लीज एपने क्या कह देए डड़ी आप तो आप में साथ चली है आप से बात करना चाहता हूँ बात में बात में नहीं अभी इसी वक्त चली तो फिर चलो आपने मुझसे पूछे बगएर मेरी मंगनी गीता के साथ कैसे तैकर ली ड़ी इसमें पूछने की जा बात है फिर पड़ गाये तुम अधिकारों के चक्कर में ये मत भूलो कि तुम मेरे पास गिर्वी पड़े ह हुए हो रही पैसों की बात तो क्या नाम बता तुम ने उसका डी के खनना लो यह रहे तुम्हारे 16 लाक अब छोड़ा लेना तुम अपनी अनमोल को वैसे जिसका मोल लग जाए उसे हम तो अनमोल नहीं कहेंगे चलो पाटी में आप जानते हैं कि मैं अनमोल से बहुत प्यार करता हूँ डैडी तो कर लो ना प्यार कौन रोकता है तुम्हीं प्यार तो किसी के साथ भी किया जा सकता है मगर शादी शादी सर्थ बराबर वालों के साथ होती है जो लड़की पैसे लेकर घर आए उसे हम कहते हैं बहू और जिस लड़की को पैसे दे के खरीदना पड़े उसे कहते हैं रखेल डैडी मतलब यह के रखो और खेलो डैडी अनमोल एक नेक और अच्छी लड़की है तो घीदा में क्या खराबी है खुबसूरत है बड़ी लिखी है तुम्हारी बच्पन की दोस्त है और सबसे बड़ी तुम जितनी चाहो अनमोल और रख लेना उनको हमरे दूसरी कोटियों में अनमोल रखे नहीं मेरा प्यार है डैडी मैं उसे प्यार करके इस घर की बहु बनाना चाहता हूं मेरे जीते जी नहीं तुम्हारी शादी होगी तो सिर्फ जीता के साथ प्रेम प्रेम लेडी जेंटलमन अभी अभी मेरे डैडी ने मेरी मंगनी का अनॉंसमेंट सुनाया था आप लोग ने बड़ी तालिया बजाई थी मैं उन तालियों को शुक्रिया के साथ वापस कर रहा हूं इसके बाद एक लख भी बोला तो कभी माफ नहीं करूँगा अब ये शो मेरा ह डैडी मेरे डैडी के लिए शादी एक बिजनिस दील है उनके मेरी ये जिन्दगी एक चेक है चेक जिस पर वो साइन करके मुझे मातुरंगल के काउंटर पर कैश करना चाते है नो डैडी आम सॉरी एक और बात कहना चाता हूं वो बहुत खुश नसीब होगा जो कीता के सा आप दूसरों की मजबूरी से फायदा नहीं उठा सकते हैं मैं तो घर पर आया था अपने बाप के पास कर्ज मांगने ताकि मैं अपनी अनमोल को जालमों के कब्से से चुड़ा सको लेकिन घर आया तो बाप की जगह एक सौदागर मिला Excuse me, Uncle. I'm very sorry, Uncle. मैं अपने प्यार का सौदा नहीं कर सकता Geetha Geetha, रोको Geetha Geetha, मेरी बात तो समझने के कोशिश करो Geetha Geetha, तुम मेरी बश्चमन की दोस्त हो, मुझे गलत मैं समझो, please जितना मैंने तुम्हे आज समझा है प्रेम, उतना तो पहले कभी समझा ही नहीं था ऐसा मत कहूँ देखो, मैं जानता हूँ कि मैं तुम्हे नजों से गिर चुका हूँ लेकिन मेरी महबत की मजबूरी तो समझने के कोशिश करो आज हमारे बीच अनमोल ना होती तो शायद हमारे बीच अनमोल है प्रेम सोला लाग चमा करने के लिए कितना वाक्त है तुम्हारे पास बस से एक दिन और है यह क्या कर रहे हो मैं तुम्हारी मंगेतर ना सही प्रेम दोस्त हूँ ना और दोस्ती के नाते मुझे इतना हक तो है कि आज तुम्हारे मैं कुछ कामा सकूँ शायद यह जेवर सोला लाग से ज्यादा कीमती हो इन्हें बेचकर अपनी अनमोल को छुड़ा लेना नई गीता मैं यह नहीं कर सकता अगर तुम दोस्त की मदद को एहसान समझते हो तो इन्हें एक कर समझ कर ले लो ओकी थैंक्यू गीता प्रेम को तो किसी तरह चक्कर चला के अमनी यहां से निकाल दिया लेकिन आप समझ में यह नहीं आ रहा कि अनमोल को कोटे पर कैसे पहुचाए जाए प्रेम के बुलावे के अलावा वो तो मौत के बुलावे पर भी नहीं जाने वाली अब अगावत पर उतराईग है और अगर किसी तरकीब से उसे ले भी गए तो उससे पहले होटल के काख़ाद भी तो साइन करवाने हैं कुछी दिनों में वो 18 बरस की हो जाएगी चलो न मामा जी जॉनी लीवर के प्रोग्रम के लिए देर हो रही है तुम लग जाओ प्रहता हूं आज हम आपके सामने पेश कर रहे हैं मशूर मिमिक्री आटिस्ट और फिल्म स्टार जोनी लीवर भाई और बहनों धन्यवाद मैं सब सब पहले आपको आपके मन पसंद प्लिबैक सिंगर के वाज में एक गाना सुनाओंगा आप बताएए किसकी आवाज में गाना सुनना पसंद करेंगा आप लोग कुमाशानो ठीक है और उसे साथ साथ मैं तीन मशूर फिल्म स्टारों की आवाज में उनके तीन हिट डेलाग पेश करूंगा वा चाचा वा गुनाहों कि खाई में धकेलना जानता हो देकिन इसकी घैराई से घबराते हो देखा चाचा इनसान जब गरता है तो किस घैराई तक गरता जाता है कभी मैं फिल्मों में आता रहता कभी मैं टीवी पर भी नजर आता कभी मैं मैं फिल्मों में आता रहता कभी मैं टीवी पर भी नजर आता कभी मैं महफिल पर भी छा जाता के मैं हूँ कौन मेरा जूता है जापानी ये पत्लून इंग्लिस्तानी सर पे लाल टो पीरू सी फिर भी दिल है हिंदुस्तानी मैं जूट नहीं बोलता जी मैं उस देश कवासी हूँ जिस देश में गंगा बेती है जी ओ दुनिया के इस रंगमंच पर लाखों का लाका आते रहे उन में से ही हम एक है अपनी का लापेश करते रहे कभी मैं रोता दुनिया हसती है कभी मैं हसता दुनिया रोती है कभी मैं गाता दुनिया गाती है के मैं हूँ कौन कभी मैं फिल्मों में आता रहता कभी मैं टीवी पर भी नजर आता कभी मैं महतल पर भी छा जाता कि मैं हूँ कौन अब उनका नाम जोनी, जोनी का दूसरा नाम करण्ट, हिंडी में जटका, मराडी में फटका अब उनकी आवाज जंग का एलान करती है, अब उनकी मौजूद्गी मोद का पैगाम लाती है, कोई शक? ओ, कट पुतली बन, दिल्मों में हम, सब के इशारों पर नाचा किये रोने कहा, तो रोते रहे, गाने कहा, तो गाते रहे कभी मैं प्रेमी बन के प्यार करूँ, कभी मैं हीरो बन के वार करूँ, कभी मैं डांसर बन के डांस करूँ, के मैं हो कौन? मिलूज शक्रादी! मैं मैं फिल्मों में आता रहता, कभी मैं पीवी पर दी नजर आता, कभी मैं मैं फिल्म पर दी छाजाता, के मैं हू कौन? जोनी भाई, जोनी भाई, उपर वाले ने भी आपको आवाज बदलने का क्या हुनर दिया है, हाइए बैठिये, थैंक यू, अगर इसी आवाज से हम दो तिलों को मिला दें, तो आपको दुआएं लगेंगी, समझानी मैं, जोनी भाई, पेरे एक भाजी है, अन्मोल, जिस को प्रेम नाम के लड़के से प्यार हो गया है, लेकिन प्रेम का दिली भे कार एक्सिडेंट हो गया है, वो हस्पिटल में है, बहुत सीरियस है, बचने की भी उमीद नहीं है, अन्मोल, अन्मोल पुका रहा है, हम उने मिलाना चाहते हैं, लेकिन मैं, मैं अपनी भाजी को यह सच भी नहीं बता सकता क्योंकि उसे दिल की बिमारी है अगर उसे बताया और उसे कुछ हो गया तो मैं लेकिन इसमें मैं आपी क्या मदद कर सकता हूं जोनी भाई अगर आप प्रेम की आवाज निकाल कर अनमोल को दिली बुला सके तो हमारी सारी मुश्किले आसान हो जाएगी प्रेम की आवाज तो मैंने कभी सुने नहीं मेरे पास उसकी आवाज है जोनी भाई ये सुरिए थैंक यू थैंक यू दोस्तों जो गीत मैं आप लोगों को सुनाने जा रहा हूं उसके बोल तो मेरे है लेकिन धुन किसी और की है जिसका मेरी नज़रों को इंतजार है खना साब आप जैसे सोचने वाले कुछ और लोग की दुनियो में हो तो प्यार करने वाले कभी जुदा नहीं हो सकते क्यों ऐसी है न प्रेम की आवाज बिल्कुल जोनी भाई बिल्कुल यही तो समझ लिजे आप काम हो गया क्यों प्रेम की आप काम है तू इंतजार ही करती रहना अब प्रेम नहीं आने वाला समझी मुझे अपने प्रेम पर विश्वास है वो आएगा ज़रूर आएगा अरी हो अन्मोल दिली से प्रेम का फोन है प्रेम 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 तुम कब आ रहे हो अन्मोल मैं नहीं आ सकता हूं यहां पिताजी को हार्ट अटक आ गया है इसलिए तुम्हें दिली आना पड़ेगा अन्मोल पिताजी चाहते है कि हमारी मंगली हो जाए और तुम्हारे 18 साल होते ही वो हमारी शादी करवाते हैंगे ताकि तुम्हारे घरवालों को कोई हात्रास नहीं हो और वो कहरते है कि जब तक तक तुम्हें हमारे साथ यहां दिली भी रहना पड़ेगा लेकिन लेकिन तुम्हारे जी को फोन दो मैंने सब समझाता हूं मामा जी प्रीम आपसे बात करना चाहते हैं हम है खना बॉल रहा हूं है तब काम ठीक हो गया ना मैं फोन रख देता हूं नहीं प्रेम मैं मोल को लेके दिली नहीं आऊंगा तुम तो पैसे लेके पहुंचे यह नहीं है ख प्रेम साब ने आपके लिए 16 लाग का ड्राफ्ट और अन्मोल मैं साब के लिए गाड़ी बिजवाई है हालो हा प्रेम तुम्हारा आदमी ड्राफ्ट लेके पहुंच गया है तुम मंगनी की तैयारी करो मैं अन्मोल को लेके दिली पहुंचता हूं आपको पैसो से मतलब है ना ममा जी लाइए में दस्तकत कर देती हूं पैसे आपको मिल जाएंगे यह लो इधर करो यह लिजिए ठीक है तुम जाने की तैयरी करो शापाश धन्राजबाई यह पुष्पा पैन आपसे सारी जाएदा तुमारी यह लो यह लो माजी अगर आप लोगों की सेवा में कोई कमी रहे गए हो तो हमें माफ कर दीजेगा ठीक है ठीक है ठीक है हम जा रहें बहर तो जाओ ना हम आप हम कर दो कर दो कर दो मोटी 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 ओफो इस कुट्टे ने तो हमाई नाक में दम कर दिया है पता नहीं का मर गया मोटी मोटी बालकिन जब यह गाड़ी खना साब को छोड़ने आएगी तो हम मोटी को अपने साथ ले आएंगे आप मोटी को ज़रूर लेके आएंगे ना हाँ बाबा हम खुदी छुटका रहा पाना चाते इस गुट्टे से अरे उसे एक दिन भी ने रखेंगी यहाँ आये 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 मोटी आये मोटी आओ चलो अच्छा लोगे चलो ड्राइवर बढ़ा आये बुटा आये अच्छा आये आ आये कर दो कर दो कर दो अन्मोल डिल्ली आगे है जीती रहो बेटी जीती रहो, वाखना सब्वा, वाखे आपके अनुवर, सुच्छे मूती की तरह पाक और बेदाग है काश मेरी भांजी को आशिरवाद देने के लिए आज जी जाजी जिन्दा होते है बेटी, सुखिरा जय जय शुबधन, जय शुबलक्षमी आओ बेटी, आओ, अपना दहना पाओ अंदर रखाँ चलो बेटी, आरानी, आओ आओ बेटी अरे बाब, अरे बाब, अरे बाब, इतनी बड़ी कोठी है प्रेम की मामाची, प्रेम का है, बस आते ही होगा बेटी हस्पताल गया है, हस्पताल गया है बेटी, तुम मेरे साथ अंदर चलो, जल्दी से तयार हो जाओ, मैं मानों के आने का वक्त हो गया है जलो जाओ जाओ, जाओ जाओ, जाओ यंधर जाके तयार जाओ, जाओ जलो जाओ जबाज चलो जलो अभो, यहां बैठो नमस्ते, बैठो लो, बेटी, इसे वर कपडे, पहन लो कितना प्यार करते हैं प्रेमम से, कितने कीमती हैं ये जेवर और ये कपड़े बेटी, ये जेवर और कपड़े तो कुछ भी नहीं, असली कीमत तो इस नच की है, सच मौसी तीन तीके, अगर तुम्हारे मामा जी ने जॉनी लीवर से फोन पे प्रेम की जूटी आवाज ना निकल वाई होती तो अन्मोल का यहां से जाने वाई प्रेम आज रात को तो कोटे पे उसकी बोली लग रही होगी बहुत शौक था ना उसे प्रेम से शादी करने का अब हर रात कोटे पर बिन ब्याहित दूले बदलती रहीगी इतना बड़ा धोका, मेरी आवाज का फाइदा उठाकर खन्रा ने अन्मोल को कोटे में बेचने ले गया, जी हाँ इस बात की ख़बर पहले मैं प्रेम को देने चाहिए प्रेम कहां रहता जानते हो, नहीं ओ, प्रेम को कहां ढूंडे यार ये तो प्रेम को कुता आप एप लिए प्रेम का आप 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 ये जैसे लिए लिए के लाइन मिलती है तो एक नमर लगाजे। जी प्लीज किसी की जिंदगी और मौत के सवाल है इंस्पिक्र इस सादिशस नहीं पहन भी शामिल है उसे भी खिईगिश्टार किजिए लेकिन इसके लिए हमें सबूत चाहिए सबूत मैं देता हूँ लोकल काल तो कर सकता हूँ हलो मैं दिल्ली से खना बोल रहा हूँ बैना खुषखबरी है खुषखबरी? यानी अनमोल बिक़ी? पिक़ी कितने मिली? गिते गिन्ते उंग्लियां गिस जाएगी इतले? मा लेके कब आ रहे हो बस कल शुपा पहुंच रहा हूँ ओके सुन लिए अंसपर्ट साब चलो चलो ले चलो इन्हे अंहीं अंहीं क्या होगा चलिए बैठे आप लो गाड़ी में क्या बात अंसपर्ट साब इनका भाई खन्ना अपनी सोतेली भांजी अनमुल को प्रेम से मिलाने के बहाने दिल्ली के किसी कोठे पर बेचने के लिए ले गया क्या और इस साज़िश में इन लोगों का भी हाथ है नहीं इन्सपर्ट साब ऐसा नहीं हो सकता नहीं प्रेम हूँ इन्होंने हमारी शादी के लिए सोला लाग रोबे की शर्त रखीती जिसे मैं अपने वादे के मुताबिक लेकर रहा हूँ बोल मैंसे सिर्दा शर्त कीती के नहीं शर्त कीती के नहीं अरे तुम लोंको पैसा चाहिए ना? पैसा ना? यह देखो मैं किता पैसा लागँ देखो अपनों मेरी अनमौल का है मेरी अनमौल का है मिरी अनमौल का है Mr. Prime यह खुद नहीं जानती यह खन्नाव से दिल्ली के किस कोटे पर बेचने के लिए ले गया है यह तुन्हे क्या कर दिया अरे तु आरत नहीं दायन है दायन है जी गता तेरा गराद तुन अज़र कर दो राली तुन्मॉटर प्रेम अगर दाली का इतना ही शौक था अगर्मेलियन मंगको उला तॉल माउलिया कासम आजि खु़ हम वो थिढ़ आओनॊ वो और मनों मौ गु़ हम खु़ हम आवको गत्रो कम झाल ु़ खु़ हम नपौ झाओनौ से, तूल कर भरुना। कबन र मैं वारी जाओं, बलहारी जाओं, मारी जुबान जले, पर तुझे किसी की नाजर ना लगे गुडिया, जला दिखा तो सही बीटी, वावा, बहुत सुन्दर लग रही है तु वावा, परमसी, प्रेम भी तक निलाए लोग, सौ साल जियेंगे, तुमने याद किया और वो आगे साच शीशा टूट गया, वावावा, यह ताप शुकर ना गया अरे नहीं नहीं बीटी, आज के दिन किसी चीज का तूटना हमारे या अप्शगुन नहीं, शगुन माना जाता है ओ, प्रेम प्रेम, प्रेम, किती दिर कदी तुम्हें आने हाँ, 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 आप प्रेम नहीं है प्रेम नहीं, प्रेमी जफर साफ, आये, आये, जहे नसीब, जहे नसीब, अरे बेटी, सलाम करो इन्हें, यह हमारे शेर के सबसे बड़े रजिस है, सलाम करो, आये, आये, रशर्फ लाइए धनराज, वागई तुम पत्थर की खान से हीरा उठा लायो यह तो आप जैसा जोरी ही परक सकता है, मामजी यह सब लोग कॉन है आप कहा ले आये हमें आपने तो कहा था कि आप हमें प्रेम के पास ले जाने वाले हैं जूट कहा था हमने जूट, जूट कहा था लेकिन प्रेम रे हमें खुद यहाँ पर बुलाया था हमने अपने कानोसिंक्री आवउस सुनी थी वह आवाज भी जूटी थी क्या हमने किसी और से तुम्हारे प्रेम की आवाज निकलवाई और तुम्हें दो के से यहां पर ले आय róż दो किसे हमें लेके और फिर तेरी नत फुतरेगी मामा, आप ऐसे ने कर सकते हम आपके आगे हाँ जोड़ते अन बोल का बोल मत लगाई मामा हमने बहुत अखलीबे उठाई है बहुत दुख से सिंदगी भर आप लोगों की सेवा की मगर एक उप तक नहीं की एक प्रेम का प्यारी तो हमारी सिंदगी में खुश्या लेकि आया है हमारे प्यार कुरू सब मत कीजिए मामा मत कीजिए इस कोठे पर आने वाली हर लड़की रोधोकर कम सिनी का दावा करके अपनी कीमत बढ़ाती है मगर आज आज हम तुम्हारे हुसन की कीमत जो लाखों में एक है लाखों में लगाते है दो लाख हमें बचा लेजे यह यह लोग हमारी इसस लुटना चाहते है अरे पगले यहां इसस लूटी नहीं खरी दी जाती है चार लाख अपनी चोटी पैन समझ के हमें बचा लो बहिया भईया नहीं सहिया किसे सजा दे सात लाख धूंगा सात लाख सुन तो कमपी है क्या अब आप में लोग के से बचा लिजे आप मेरे बाप सो बाण है बाप कहना पाप है मैं तुम्हारे इन आशुओं में दूप के मर जाओं मैं तुम्हे सुने में तौलूग, लो लाख मौसी, मौसी, आपको देख आ रहत है हमारे मार्दी पे दाग न लगने दे वनाम प्रेम को मूझ दिखाने लाइग ने रहेंगे हम बर जाएगे, हम बर जाएगे मौसी हमें बचा लीजे अरे निगोडी, अरे नसीबा वाली है तू जो जफर साब न तेरी बोली, लाखों से शुरू की है अब नाच गा के अपनी बोली बढ़ा ले, चले अच्छा, अच्छा, ये तों भूली गए थे के ये नाच गाना भी जानती है, चल नाच मैं नहीं नाच गी लड़के जफर की बात पर अगर कोई मर्द इंकार करे तो हम उसकी चमड़ी उतार लेते हैं और अगर कोई और अउरत इंकार करे तो उसके कपड़े चल नाच हमने नाचेंगे अगर अब भी नाची तो नाच नाच, जमना भाई जी दिल लगानी की नादो सजा यू सजा दूर महभूब से महभूआ कर दिया ओफिया दिल लगानी की नादो सजा यू सजा दूर महभूब से महभूआ कर दिया ओफिया दूर महभूआ कर दिल लगानी की तूर कर दिल लगानी की तूर महभूआ अगर नादो कर दूर बना दुश्मत ये साला जहां है हाई महभूम मेरा कहा है भरी बर साथ में घर जला क्यों जला दूर महभूम से महभूमा कर दिया ओ भी या बोली अर्बोले की लग रही है सरमादार गोबित रही है उड़ना जाए हाया पाटु पंदा शर्मगी भी शरंगो नहीं है मूल अन्मूल ताना लगा ना लगा दूर महभूम से महभूमा अर्बित रही है बोली अर्बादार । में समचति की मंजिर मिलेगी मेरे हाथों में महंदी रखेगी सेख पूरों से मेरी सेखेगी आज सच धच के दोली उठेगी इन कहारों ने धोका दिया क्यों दिया दूर महभूब से महभूबा कर दिया कर दिया कर दिया दिया दानी के ना दो सजा यू सजा दूर महभूब से महभूबा कर दिया कर दिया कर दिया कर दिया पंद्रा लाक अगर इससे बड़ी बोली लगाने की किसी की हिम्मत हो तो ही वो इस महभूब में बैठे वरना उड़ी आप कर दो पंद्रा कर दो कर दो और हमने भी आज तक इस हीरा मंडी में ऐसा अनमोल हीरा नहीं देखा दनराज जमना बाई के लिए 10,000 अनमोल की जान का सत्का चाल सरकार क्या हमाता इने तुम भूली गए थे कितने लेनन से सिरफ 10 लाग हुजूर 10 लाग बाफ और बोली के 5,000,000 नहीं दे दो मेरी भी उमर आपको लग जाए जए जफर साहब रहम की भीग देना तो कोई आप से सीखे अरे ऐसी एक हजारों अनमोल कुर्बान आपके उपर चलिए आए आए मैं की वाचय के नहीं जाए मैं जोड़ की बजाए जोड़ जोड़ ख़ाए दरबाए गुल बाई जोड़ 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 कि अब विए वो रहा है हाई जड़ पिलेगे लिए यह ना कर दो भाँ रहे होगी तो वाँ वाँ पिलेगे लेगे लिए अल्य हो ना कर दो भाँ यह दो भाँ तुम लोग सराव देख। तुम लोग सराव देख। कर दोगो सराव देख। तुम लोग सराव देख। जाओ नहीं मिली वो लड़की यहीं गई होगी जाओ ढूलो से पुलिस बंदबस्ता साब मैं पुलिस पुलिस कुछ नहीं जानता मैंने कीमत चुकाई है उसकी मुझे किसी भी कीमत वो लड़की चाहिए हुजूर अगर आपका हुपम हो तो आज रात के लिए दूसरी लड़की का इंकिजाम कर दूँ अब अगर जफर के बिस्तर पर सिल्वटें पिंगी तो सिर्फ अनमोल के जिस्म से ही पढ़ेंगी समझाएं अरे धन्राज इतने सुंसान रास्ते से कहां जा रहे हो तुम खपराइए मत खन्ना सहाब यह शहर से बाहर जाने का शॉटकट रास्ता है पर यह माल तो आदा आदा कर लेते जल्डी क्या है शहर से बाहर निकलते कर लेंगे अरे यह क्या हुआ अधन्राज भाई लगता है कार्बूरेट में कच्रा आ गया है मैं देखना हूँ गष्णिय क्या है वितल्फ कच्रा पिट्रोल में नहीं हाई था, तीरी नियत में आए था, नहीं रहा था, नहीं देखना साहब, मैं तु पहली जान गया था, कि तू ये सारा मल हारब कर जाना जाता है यह जाफर साब का हुकम था हुकम किसी का भी रहा हो लेकिन तुझे मैं उपर जानी का शॉटकट अभी बताता है कि अपर आप कि अच्छा कि अच्छा कि कि अच्छा हुआ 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 है कि वुआ है प reciproम तर rectangle कि अपام lleva पुआ हुआ है भुआ है जी हुआ है बड़ाई! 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 मुर्टा लोटा मुर्टा! दूदा, बड़ा खाँ पेष दिया मिर्यन मोल को? बढ़ो, बढ़ो! कु ते! बढ़ा बढ़ा! मिलस बन्हेंग! हुआ पार्षा हुआ। मिवに रपनों य degree प्रेस पर छेस जडिल्स फछर परीप पर्फर अमस्याओ जडिल्स एक यूिल्स क्यों पर्फम सत्वक प्रे के अःए कापरदार आगे मत बढ़ना क्या कर लोगी हर लड़की यही कहती है मगर हमने मरते हुए किसी को नहीं देखा आज देखोगे मेरी रगों में बहता हुए यह खून आज भी लाल है ना जाने तेरी रगों में पहुंचकर यह काला और गंदा कैसे हो गया अबजान आप बीच में मत पढ़िए यह हमारी जिद और इजद का मामला है दारा शमशेर का बेटा एक मजलूम लड़की की इज़र लूटने को अपनी इज़र बढ़ना कहता है अरे हमारे पुर्खों ने बे सहरों को सहरा देकर मजलूमों को पना देकर और गरीबों को इनसाफ देकर अपने खानदान का नाम रौशन किया है और तू हमने भी गलत काम नहीं कि अबाजान इस लड़की की कीमत चुकाई है ये ये हमारी रखेल है जिस घर में खुदा की अबादत के लिए सजदे में सर जुकते हैं वहां सर उठाकर ये गंदालत मुझ से निकालने की तेरी जुरत कैसे हुई अबाजान हाथ हमारा भी उठ सकता है जफर शरम नहीं आती तुझे ऐसी बात कहते हुए छोड़ अपने अबाजान से कह दीजिए कि अब हमारा कद इनके कद से उंचा हो गया है आएंदा अगर हाथ उठाएं तो सोच समझकर आपके इस तमाचे का जवाब अपने तमंचा से भी दे सकता हूँ अरे तमंचा तो दूर अगर मेरे शोहर की तरफ आइंदा आँख उठाकर भी देखा तो मैं अपनी कोक को अपने सुहाग पर कुर्बान कर दूंगी जफर तेरे गंदे कार नामों के बारे में सुना तो था और यकीन नहीं होता था आज अपनी आँखों से देख लिया इससे पहले कि हम तुम्हें अपने दिलों से निकाल दें निकल जा हमारे घर से ठीक है मैं भी देखता हूँ कब तर कब इस लड़की को मुझसे बचा कर रखते हैं अब ये लड़की दारा शमशेर की पना हमें है दुबारा इसे चूने की कोशिश की तो तेरा ये सर धर से कर दूँगा दफा हो जा जांसे समझ भी नहीं आता किन नमों से पुका रहे हम आपको मा कहें बाप कहें यह बगवान अरे नहीं बेटी कौन हो तुम बेटी कहां जाना है तुम्हें अपने प्रेम के पास शिकर मत करो बेटी हम तुम्हें प्रेम तक पहुंचाएंगे आओ तुम्हारी दर्द भरी दास्तान सुनकर बड़ा दुख हुआ बेटी लगता है इंसानियत खत्म होगी दुनिया में नहीं बबाबा जब तक आप जयसे च Señ लेक इनसान थी दुनिया में है इसनएत कम हो सकती है अँग नहीं हो सकती जस घर से हमारी चांद्नी बेटी की डोली नॉठ सकी उस घर से हम अनुमोल बेटी की डोली उठाएंगे बबाबा क्या हुआ था चांद्नी को कैंसर उसे ना तो हमारी दौलत और ना ही हमारी दौाइं बचा पाई उसका नाम रखते वक्त हम ये भूल गये थे कि चांद्नी सिर्फ चार दिन की होती है खुदा के उस फैसले पर हम बहुत रोई थे बेटी मगर चांद्नी के लिए मांगी हुई दौाएं बेकार नहीं गई ये आज पता चला उस खुदा ने हमारी चांद्नी को अनमोल बनाकर दुबारा इस घर में भेश दिया मां जी सर शेद्रा फैक्ट्री के ब्लास्टे जो लाशे मिली है वो इस कदर जल चुकी है कि पेचानना बहुत मुश्किल है और एक लाश के करीम मिली इस जैकेट से ये फोटो बरामद हुई है सर इस फोटो के पीछे इन दोनों के नाम लिखे है प्रेम अनमोल इनस्पेक्टर इस फोटो को अखबार में हलो कमिशनर साब मैं दारा शमशेर बोला हूँ कहिए खान साब कैसे तकलिफी अनमोल नाम की एक लड़की मेरी पना में है जो प्रेम नाम के लड़के की तलाश में यहां आई है उस लड़के का पता है आपके पास पता तो नहीं लेकर वो यहीं दिली शहर का रहने वाला है अगर आप क्या नाम बता है उस लड़की और लड़की का अनमोल और प्रेम अनमोल प्रेम खान साब एक बुरी ख़बर है नहीं नहीं मा ऐसे बात बंद गई है हमारे प्रेम को कुछ नहीं हो सकता यह पलिस अने सब छूट बोलते हैं यह सच है बैटी कल रात प्रेम ब्लस्प में मारा गया यह जैकेट और यह तस्वीर उसी जगह से मिली है नहीं बाबा इसा नहीं हो सकता इसा कैसे हो सकता है जब महाबद तो जिस एक जड़ का नाम है तो तुम मत एक को कैसे हो सकती है मुदै को कैसे हो सकती है मुदै को कैसे हो सकती है नहीं होने चान अकेला चोड़ दो जमुना भाई कहा है जी अंदर है अरे सरकार आप सुभा ही सुभा कैसे तकलीफ की मुझे बुला लिया होता कहिए क्या बात है हमें अनमोल नाम की लड़की की तलाश है और हम आपके कोठे की तलाश ही लेना चाहते है अबलदार चलो तलाश ही लो अनमोल नाम की लड़की तो कोई आये हैं नहीं सरकार बरसों बीट गए हैं इस कोठे को नया चेहरा देखना नसीब ही नहीं हुआ इस कोठे को तो नजर लग गई हैं सरकार इंस्पेक्टर साब इस बड़ साब यह अनमोल की शौल है मैंने उसे दीती देखिए अब आप पूछिए से पूछिए से के अनमोल का है जम्रा बाई जी सरकार सच सच बताओ कहा छुपा रखा है अनमोल को कहा है अनमोल माफित चाहती हूँ अनमोल यहां आई जरूर थी लेकिन रात ही वो खड़की तोड़के यहां से भाग गई सरकार करके लोग जहर भी पीजाते हैं पीजाते है, प्यार में मद के जीजाते है, प्यार कवादा मैं भी निखाउंगी, मित ना पड़ा तो, मित के दिखाउंगी. अन्मा, अन्मा! आएगे वो आएगे, दवड़ी चले आएगे, सुन कर मेरी आवाज आएगे. आएगे वो आएगे, दवड़ी चले आएगे, सुन कर मेरी आवाज आएगे. तोड़के दिवारे, कर्चा बारे, एकेंगे सारे वाहों में आएगे. आएगे वो आएगे, दवड़ी चले आएगे, सुन कर मेरी आवाज आएगे. आएगे, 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 आएगे आएगे, सुन कर मेरी आवाज आएगे. आएगे, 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 मैं आएगे, तुमने पुकारा, मैं जब आएगे. आएगे, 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 दवड़ी चले आएगे, सुन कर मेरी आवाज आएगे. आएगे, मैं आएगे, दोड़ी चले आएगे, सुन कर मेरी आवाज आएगे. वोगे आएगे, सुन कर मेरी ग्ले आएगे, नहीं कर द privately थाम बूझे threw बत बयूम, Liter. वोगे झाशोर्ड़ी आएगे— आएगे! एगेड होमान मैं! — बड़े! čा वोमान! पीजब आएवाली! एचा लेघा लेखा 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 ले घे खाँ। लॕ्ट Looks लूआ जोड़ पैँ जड़ लॕ जरण फ्या जरण आपाजन प्रेम जफर छोड़ दे अनमोल को जफर की फित्रत में जिद का जहर भरा है और अनमोल मेरी जिद है अगर ये तेरी जिद है तो इसे प्रेम तक पहुचाने का मेरा लिवादा है अपनी तलवार को म्यान मेरे दीजिए अपाजन क्योंकि हमारी पंदूक से निकली एक गोली बाप बेटे के रिष्टे को नहीं पहचानती है अच्छा किया तुने जफर जो बाप के फर्ज के रास्ते से रिष्टे की दीवार ग्रादी अब तलवार चाते वक्त मेरे हाथ नहीं काम पेंगे रुक जा अपाजन मैं आखरी बर कहता हूँ रुक जाओ जाओ रुक जाओ जाओ जिन्दगी मैं पहली बार देख रहा हूँ किसी शेर मर्द के घर तुझ जैसा की दर परदा हुआ अब तु अनमोल को यहां से नहीं लेगे जा सकता आज अगर आसमान से खुदा भी उतराए तो वो भी जफर के इरादी को नहीं बदल सकता मत ले अपनी कंदी जबान से उस परवर्दिगार का नाम अरे वो तो बहुत बड़ी चीज है तो जैसे शैतान के खात्मे के लिए उसका यह बंदा ही काफी है तू लड़ेगा मुझसे आज मेरी महबबत का चनून मेरे सर पर जफर या तो मैं मर जाऊँगा या तुझे मिठातूँगा तू ने तो अपनी वफादारी निभाली अब मुझे लेने दे पदला इससे अपनी महबबत का अनमोर की तारा पर उसकी मजबूरी का उस फरिष्टे पर चलाए हुए एक-एक कोली का अवा एकश खब वाइक का अवाए याओ कि तुझे आई एक उखवा हुए पुझे निए पुझे आए पुझे आए पुझे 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 जो जो हुझे आए याँ कर दो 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 कर किया बटुछ। ठाफ। ठाफ! कुछ्छ। ठाफ! डिन! कुछ। मा तोसे जाँसे, मा तोसे जाँसे! अगर तूस नेक इन्सान का पेटा ना होता न तो आज मैं इस पर लगे अपनी महबत के खुन को तेरे खुन से थोता हुआ तेरे खुन से थोता हुआ पहेब पहेब अजये झाल झाल मैं अगर इमार कर पो लुग्दाप माजी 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 बेगम दो प्रेमियों को मिलाने के लिए यह गुर्बानी जुरूरी थी एक बाप आप है और एक मैं जो अपने ही बेटे के खुशियों के रास्ते में दिवार बना ख़़ा था प्रेम जड़े मेरे बेटे मुझे माफ कर दो अनमूर बेटे अनमूर तुम्हारी धड़कन हूँ मैं ये तुमने न जाना